दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि यहां पर अगर आपका ग्रुप है, यहां पर कई टीचर्स का ग्रुप है और आप सभी लोग मिलकर यहां पर कोचिंग की शुरुआत करना चाहते हैं, तो फिर यहाँ पर कोचिंग को किस प्रकार से आप रजिस्टर कराएंगे। जी हाँ, यहाँ पर जो टीचिंग का जो इंडस्ट्री है वह काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है। तो यहाँ पर आप कई लोग मिलकर एजुकेशन समाज में देना चाहते हैं, कोचिंग की नींव डालना चाहते हैं। तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आपको Registration कैसे कराना चाहिए, इसका लीगल डॉक्यूमेंटेशन आखिर कैसे होता है। दोस्तों, अगर आप कई लोग होंगे तो यहाँ पर पार्टनरशिप फर्म ही बनेगा। तो यहाँ पर पार्टनरशिप फर्म दो तरीकों से बनता है। सबसे पहला रजिस्टर्ड पार्टनरशिप और दूसरा अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप, और एक तीसरा जो पार्टनरशिप का ही रूप होता है जो कि एमसीए के अंडर बनता है, जिसे कि एलएलपी बोलते हैं। आप यहाँ पर एलएलपी भी बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको तीनों चीज़ों के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं तो फिर आपको रजिस्ट्री ऑफिस में उस पार्टनरशिप डीड को रजिस्टर कराना होता है। लेकिन यहाँ पर जनरली लोग करते क्या हैं कि वे नोटराइज करा लेते हैं, यानी कि आप उसे अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म बोल सकते हैं। यहाँ पर एक पार्टनरशिप डीड बनता है और फिर उस डीड को नोटरी एडवोकेट से नोटराइज करा लिया जाता है। यहाँ पर इसका लीगल कॉम्प्लायंस भी आसान होता है। वहीं रजिस्ट्री ऑफिस में जब आप जाएंगे तो आपको टाइम लगेगा, आपका पैसा लगेगा, इसीलिए लोग नोटरी एडवोकेट से नोटराइज कराकर पार्टनरशिप डीड को बना लेते हैं। और फिर जो आपका पार्टनरशिप डीड होता है उसके आधार पे पैन कार्ड के लिए अप्लाई होता है। फिर जो भी आपका कोचिंग का नाम होता है उस नाम से पैन कार्ड बन के आ जाता है। फिर यहाँ पर उस पैन से आप अपने कोचिंग को एमएसएमई में रजिस्टर करा लें। इसके कई सारे बेनिफिट हैं। मैंने कई सारे वीडियो में बता रखा है कि एमएसएमई में Registration कराने के क्या फ़ायदे हैं। आपका किसी भी तरह का बिजनेस है, यहाँ पर अगर आपका टर्नओवर ढाई करोड़ से कम है तो आपको एमएसएमई में Registration ज़रूर करा लेना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर बैंक से लोन लेने में या फिर कई तरह से आपको बेनिफिट मिलता है, आपको सरकारी सब्सिडी का लाभ मिलता है। फिर उसके बाद आप अपने स्टेट के शॉप एक्ट में भी Registration करा लें। और यहाँ पर अगर जीएसटी नंबर लेना ज़रूरी है तो आप जीएसटी नंबर ले लें। यहाँ पर जो एमएसएमई का Registration सर्टिफिकेट होगा और शॉप एक्ट में जो Registration होगा, जो उसका सर्टिफिकेट होगा, उसके आधार पर बैंक में करंट अकाउंट ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर पार्टनरशिप फर्म इस तरह से बन के तैयार हो जाता है। वहीं अगर आपको एलएलपी बनाना होता है तो सेम ही प्रोसेस होता है, लेकिन वहाँ से आपको एमसीए यहाँ पर सर्टिफिकेट देती है। उसके बावजूद भी आप एमएसएमई में Registration लेते हैं तो उसके कई सारे बेनिफिट मिलते हैं। आप एलएलपी बनाने के बाद भी अपने कोचिंग को शॉप एक्ट में Registration करा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एमसीए से सर्टिफिकेट प्राप्त होता है। लेकिन एलएलपी जब बन जाता है तो फिर आपको प्रत्येक फाइनेंशियल ईयर आपका कोचिंग चले ना चले आपको ऑडिट कराना होता है। वहीं यहाँ पर अगर आपका पार्टनरशिप फर्म होता है तो आप ऑडिट कराने से बच सकते हैं। तो यहाँ पर मन में अब सवाल उठ रहा होगा, आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि यहाँ पर क्या करना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर अगर आप बिगनर हैं तो फिर आप नोटरी एडवोकेट से नोटराइज करा कर भी डीड बना सकते हैं और फिर उसके आधार पर पैन कार्ड, शॉप एक्ट में Registration, एमएसएमई का Registration करा सकते हैं। हाँ, यहाँ पर जो एलएलपी बनता है उसमें आपका कोचिंग का नाम जो है प्रोटेक्ट हो जाता है।
तो यहाँ पर पार्टनरशिप फॉर्म बनाने पर भी आप यहाँ पर ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई कर दें और आप यहाँ पर अपने कोचिंग का जो भी आपका लोगो है आप उसे भी रजिस्टर करा सकते हैं। एक बार जब आपका ट्रेडमार्क में Registration हो जाता है, वहाँ से सर्टिफिकेट प्राप्त हो जाता है, तो फिर आप उस नाम के रियल ऑनर हो जाते हैं। फिर आपके नाम को कोई भी कॉपी नहीं कर सकता है और उस नाम से आप यहाँ पर यूट्यूब चैनल बनाकर भी क्लासेस दे सकते हैं। फिर उसके बाद आपको अलग से कोई भी Registration कराने का ज़रूरी नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर डिपेंड करता है कि आप पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं, आप यहाँ पर रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं या फिर अनरजिस्टर्ड या फिर एलएलपी। लेकिन यहाँ पर अगर आप बिगनर हैं तो आप नोटरी एडवोकेट से नोटराइज करके भी पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं। यहाँ पर आप अपने कोचिंग को ट्रेडमार्क में Registration करा लें ताकि आपके नाम का कोई भी कॉपी ना कर सके। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हम इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूजर नेम है pritesh1584, आप वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें। और अगर फ़ोन से बात करना है तो फिर इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट बुक कर ले। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी जरूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।